Hello students, welcome back on our YouTube channel Ro Maths. आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं एक और टेन सेकंड ट्रिक। आज की वीडियो में हम जानेंगे क्यूब रूट की एक ऐसी ट्रिक जिससे आप किसी भी परफेक्ट क्यूब का क्यूब क्यूब रूट केवल दस सेकंड में कर पाओगे। तो अगर आपको भी जानना है, समझना है ये वाली ट्रिक, तो पूरी देखिए हमारे साथ यह वीडियो। और अगर आप भी ऐसी ही ट्रिक्स सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल से जुड़ें या हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम करने वाले हैं ये वाला क्वेश्चन। हम सबसे पहले इसका क्यूब निकालने वाले हैं। तो हमें सबसे पहले क्या करना है क्यूब रूट देखने के लिए, हमें सबसे पहले वन से लेके नाइन तक इन सभी नंबर्स का क्यूब हमें याद करना है। वन का क्यूब होता है वन, टू का एट, थ्री का ट्वेंटी सेवन, फोर का सिक्सटी फोर, फाइव का वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, six का टू हंड्रेड सिक्सटीन, सेवन का थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री, eight का फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, नाइन का होता है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन और जो टेन का होता है वह होता है वन थाउजेंड। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं क्यूब रूट। सबसे पहले क्यूब रूट हमें फाइंड करना है इसका। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लास्ट डिजिट देखेंगे किसी भी नंबर का जो हमको दिया है, जो परफेक्ट क्यूब है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर है सेवन, तो हमें क्या करना है, इन नंबर्स को ऐसा लिखना है या फिर हमको याद कर लेना है। ठीक है, जो वन होगा, अगर पीछे वन होगा तो हम सबसे पहले वन के लिए लिखेंगे वन, अगर टू होगा टू के लिए लिखेंगे, अगर टू सबसे लास्ट में होगा तो उसके लिए एट लिखेंगे, थ्री सबसे लास्ट में होगा उसके लिए सेवन लिखेंगे, अगर फोर होगा लास्ट में तो फोर लिखेंगे, फाइव का फाइव, सिक्स का सिक्स, सेवन का थ्री, एट का टू, नाइन का नाइन, जीरो का जीरो। तो यहाँ पर आपने देखा होगा केवल टू को हमें एट में कन्वर्ट करना है और थ्री को सेवन में। ठीक है, तो ये दोनों इंटर कन्वर्ट हो जाते हैं, आपस में कन्वर्ट हो जाते हैं और बाकी के सब जो पीछे रहता है वही हम लिख देते हैं। ठीक है, अगर पीछे टू होगा तो उसको एट में कन्वर्ट करेंगे और एट होगा तो टू को कन्वर्ट टू में कन्वर्ट कर देंगे, थ्री होगा उसको सेवन में कन्वर्ट करेंगे और सेवन होगा उसको थ्री में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास है सेवन, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे थ्री। इसके बाद हमें क्या करना है, पीछे के तीन डिजिट हटा देना है। तो सबसे पहले पीछे के वन टू थ्री ये तीनों डिजिट हटा दिए, तो बचा हमारे पास केवल टू। अब हमें ऐसा नंबर देखना है जिसका क्यूब टू से स्मॉल हो। वन का क्यूब होता है वन, टू का क्यूब होता है एट, तो वन का क्यूब टू से स्मॉल होगा। ठीक है, उससे जस्ट स्मॉल हो, उससे ज़्यादा छोटा भी नहीं होना चाहिए, जस्ट उसके पहले वाले क्यूब को हमें देखना है। तो टू से जो छोटा होगा क्यूब बाय होगा वन का, तो यहाँ पर लिखेंगे वन। इस तरह इसका क्यूब रूट हो जाएगा बाय हो जाएगा थर्टीन। तो जो इसका क्यूब रूट मिला हमें बाय थर्टीन आ गया। इसके बाद हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहाँ हमारे पास है थ्री, थ्री चेंज होगा सेवन में, यहाँ पर लिखेंगे सेवन। इसके बाद तीन डिजिट हटाएंगे लास्ट के। अब देखेंगे one hundred eighty five, one hundred eighty five से स्मॉल किस डिजिट का क्यूब होता है। तो यहाँ पर देखेंगे हम फाइव का क्यूब है one hundred twenty five, six का है टू हंड्रेड सिक्सटीन। जो फाइव का है one hundred twenty five by इससे स्मॉल है, लेकिन सिक्स का बड़ा हो रहा है, तो हमें छोटा वाला लिखना है जो कि वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, बाय किसका है फाइव का, तो हम आगे फाइव लिख देंगे। इस तरह इसका क्यूब रूट फिफ्टी सेवन हो गया। तो आपने देखा है कितना आसान है, मात्र सेकंड में हो जाता है। इसके बाद हम क्वेश्चन अगला करने वाले हैं। हमारे पास है नाइन टू सिक्स सेवन, इसका हमें क्यूब रूट फाइंड करना है। इसके एंड में वन है, तो आपको पता है वन को हम डायरेक्ट वन में ही कन्वर्ट कर देते हैं, तो वन को यहाँ पीछे लिखेंगे वन। इसके बाद पीछे के थ्री डिजिट हटाएंगे। इसके बाद देखेंगे नाइन से छोटा कौन से नंबर का या कौन से डिजिट का क्यूब रूट है, सॉरी इससे छोटा कौन से डिजिट का क्यूब है। तो देखेंगे हम टू का क्यूब होता है एट, थ्री का ट्वेंटी सेवन, जो टू का क्यूब है भाई इससे जस्ट स्मॉल है, इसके पीछे है, तो यहाँ पर टू लिख देंगे हम, तो इसका क्यूब रूट ट्वेंटी वन हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इसके एंड में है टू, तो टू कन्वर्ट हो जाता है एट में, तो एट लिखेंगे हम। इसके बाद पीछे के तीन डिजिट हटाएंगे। इसके बाद हमारे पास बचता है six eight one, six eight one हम देखेंगे इससे छोटा किसका क्यूब होता है, सिक्स हंड्रेड एट्टी वन से, तो सिक्स हंड्रेड एट्टी वन से छोटा होता है एट का क्यूब, यानी कि फाइव हंड्रेड ट्वेल्व। एट के बाद नाइन का होता है सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, जो कि इससे बड़ा हो रहा है, तो हम एट का जो क्यूब है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व वो इससे छोटा है, तो हम यहाँ पर एट लिख देंगे, तो इसका क्यूब रूट एट्टी एट आ गया। अब करते हैं हम लास्ट क्वेश्चन फिफ्थ वाला। इसके एंड में है सिक्स, सिक्स किसी में कन्वर्ट नहीं होता, सिक्स को हम वैसे ही लिख देते हैं सिक्स। इसके बाद हम पीछे के तीन डिजिट हटा देते हैं, हटा दिए हमने पीछे के, अब बचा हमारे पास फोर्टी सिक्स। हमें फोर्टी सिक्स से छोटा क्यूब देखना है किसका है, तो थ्री का है बाय ट्वेंटी सेवन है थ्री का क्यूब, फोर का है सिक्सटी फोर, फोर का क्यूब बड़ा हो रहा है, थ्री का छोटा है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे थ्री। तो जो ये वाला नंबर होगा वह हो जाएगा थर्टी सिक्स का क्यूब। इस तरह इसका क्यूब रूट थर्टी सिक्स हमें फाइंड हो गया, मिल गया। तो आप लोगों ने देखा केवल वन को सेम लिखना है, टू का केवल एट होता है, थ्री का सेवन, एट का टू और सेवन का थ्री। बाकी के नंबर्स को हम सेम कॉपी कर देते हैं वंस, वंस प्लेस पर। इसके बाद हम पीछे के तीन डिजिट हटा देते हैं। उसके बाद आगे वाले नंबर से छोटा वाला क्यूब देखते हैं कौन से डिजिट का है और उसको हम टेंस प्लेस पर लिख देते हैं। इस तरह हम टू डिजिट के नंबर का क्यूब रूट आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में एक और नई ट्रिक्स के साथ। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.